आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Which other term can be used for natural selection? Natural selection के लिए हम और कौन सी टर्म यूज कर सकते हैं? तो नेचुरल सिलेक्शन होता क्या है? नेचुरल सिलेक्शन जैसे कि इसके नाम में आ रहा है नेचुरल सिलेक्शन, मतलब ऐसा सिलेक्शन जो हमारे नेचर ने किया हो। तो ये होता है कि वही ऑर्गेनिज्म, वही ऑर्गेनिज्म जो है नेचर में सरवाइव कर पाएंगे, वही सरवाइव कर पाएंगे नेचर में जो कि बेटर फिट होंगे, बेटर फिट होंगे अपने एनवायरनमेंट के अंदर, एनवायरनमेंट के अंदर। जैसे अगर हम एग्जांपल ले कि दो स्पीशीज प्रेजेंट है, स्पीशीज वन प्रेजेंट है एंड स्पीशीज टू प्रेजेंट है। स्पीशीज वन जो है एंड टू जो है ये एक ही टाइप के हैबिटेट में रह रहे हैं, इनका जो हैबिटेट है, हैबिटेट ये सेम है। अब इस हैबिटेट के अंदर कुछ चेंजेस आ जाते हैं, ये हैबिटेट जो है ये धीरे धीरे चेंज करने लग रहा है ड्यू टू सम रीजन। तो स्पीशीज वन जो है, स्पीशीज वन ने कुछ ऐसे ट्रेट्स डेवलप कर लिए अपने अंदर जिसकी वजह से वो इस चेंज को सर्वाइव कर पा रहे हैं। एंड ये ट्रेट्स जो है ये इन्होंने अपनी प्रोजनी में भी पास करे हैं, तो इनकी प्रोजनी जो है वो भी सर्वाइव कर पा रही है। वेयर एज स्पीशीज टू जो है ये क्योंकि ट्रेट्स को बिल्डअप नहीं कर पाए, इनके अंदर ट्रेट्स नहीं आ पाए, इसलिए इनका जो है सर्वाइवल नहीं हो पाया, सर्वाइव नहीं कर पाया, इनका एक्सटिंक्शन हो गया। तो क्या हुआ कि स्पीशीज वन को जो है नेचर ने सेलेक्ट किया है कि नेचर में अच्छे से इसने अपने एनवायरनमेंट को अडेप्ट किया, अपने अंदर चेंज लाया, अपने अंदर EVOLUTION लाया, तो ये नेचर में सर्वाइव कर गया। तो इसी थियोरी को क्या नाम दिया गया था? Nature, natural evolution. Natural evolution किस साइंटिस्ट ने दी थी? तो साइंटिस्ट का नाम था चार्ल्स डार्विन। एंड इन्हीं के नाम पर हमने एक इसका नेचुरल सिलेक्शन का दूसरा नाम रखा है जिसको हम बोलते हैं डार्विनिज्म, डार्वी, डार्विनिज्म।
Class:CLASS 6-12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।